हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैं फिर आपके सामने आ चुका हूं एक ज़बरदस्त पोस्ट का आज एनालिसिस करेंगे। तो आज हम बात करेंगे Pharmascist वेटरनरी। तो वेटरनरी का जो Pharmascist होता है उसके बारे में आज जानेंगे कि एक Pharmascist की जो जॉब है वो किस तरह की जॉब है। तो Jkssb ने अभी इसकी पोस्ट निकाली है, शायद 200 के अराउंड इसकी पोस्ट्स हैं। तो इसके बारे में बात करेंगे कि इसका Career Growth किस तरह से रहता है, उसकी सैलरी किस तरह से बढ़ती है और प्रमोशन के साथ साथ एक Veterinary Pharmascist जो है वो कहाँ तक पहुँच सकता है, तो इसकी बात करेंगे आज। तो Veterinary Pharmascist की ये जॉब निकली हुई है गाइज, और म-, मैंने जहाँ तक सुना है कि ये जो है इसमें क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएशन नहीं है गाइज, इसकी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन नहीं है। तो ये जो टेंथ ट्वेल्थ पास हैं वो भी इस फॉर्म को लगा सकते हैं, लेकिन साइंस चाहिए तो साइंस अगर सब्जेक्ट है आपका तो आप इसमें जो है फॉर्म लगा सकते हैं। और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त पोस्ट है, मतलब कि जो टेंथ पास होते हैं उनके लिए सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है कि वो सिर्फ क्लास फोर की जो वैकेंसीज आती हैं उसी को फिल आउट कर सकते हैं, उसी का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन, आ, ये एक टेक्निकल जॉब जो है टेंथ ट्वेल्थ वालों के लिए भी है, जो जिसका नाम है Veterinary Pharmascist. तो फर्मा, Veterinary Pharmascist का आप फॉर्म लगा सकते हैं और एक अच्छी जॉब आपको मिल जाएगी टेंथ ट्वेल्थ बेस पे। तो ये एक इस जॉब का फ़ायदा है। तो मैं आपको बता दूं कि जो Veterinary Pharmascist की जो जॉब है, वीपी लिख लेता हूं, Veterinary Pharmascist, ये एक लेवल फोर की जॉब है। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस जॉब को निकाल देते हो तो आप जूनियर असिस्टेंट के रैंक पे आ जाओगे या फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के रैंक पे आ जाओगे अगर आप इस जॉब को निकाल देते हो। फर्मा, Veterinary Pharmascist जो है लेवल फोर की लेवल फोर की जॉब है। लेवल फोर की बेसिक सैलरी अब कितनी होती है ये बात मैं आपको बता दूं। अगर आप Veterinary Pharmascist जो है वो ज्वाइन करते हैं गाइज तो आपकी जो बेसिक सैलरी होगी वो लेवल फोर पे मिलेगी आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी। और एक, अ, टेंथ ट्वेल्थ, एक टेंथ ट्वेल्थ वाला सिर्फ क्लास फोर का फॉर्म लगा सकता है और क्लास फोर की बेसिक सैलरी जो है वो चौदह हज़ार के राउंड होती है। तो देख लें आपकी एक लेवल फोर की जॉब आपको टेंथ ट्वेल्थ बेस पे मिल रही है और एक टेक्निकल जॉब मिल रही है, मतलब कि यहाँ पे आपको ट्रेनिंग होगी आपकी बाकायदा। ये कोई ऐसे ही जॉब नहीं है, बहुत ही एक ज़बरदस्त जॉब मैं कहूँगा Veterinary Pharmascist. अब इसका काम क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो Veterinary Pharmascist होता है तो आपने इसका जो लिंक होगा गाइज वो होगा एनिमल्स ट्रीटमेंट। तो एनिमल का ट्रीटमेंट करना इनका काम होता है। जैसे स-, सपोज़ आपका डॉग जो है, कोई आपने डॉग रखा हुआ है घर में, वो बीमार हो जाता है, तो आप उस डॉग को लेके वहाँ जा सकते हो एक Veterinary Pharmascist के साथ पास, और Veterinary Pharmascist का काम होगा उसको मेडिसिन देना और उसको अगर कोई इंजेक्शन वगैरह लगाना है तो उसका ट्रीटमेंट जो है वो एक Veterinary Pharmascist जो है वो करता है। तो ये जॉब जो है सिर्फ और सिर्फ एक जॉब नहीं है गाइज, ये एक जो है एक, एक, एक सर्विस है, ये एक पैशन है जो कि एनिमल्स लवर हैं।
तो एनिमल्स लवर के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है। कोई अगर एनिमल लवर है आप में से तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त जॉब है, क्योंकि आपको एक मौका मिलेगा कि आप एनिमल्स को ट्रीट कर सकते हो। यहाँ पे एनिमल्स, जो एनिमल्स लवर हैं उनके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है। कुछ लोग होते हैं जो जानवरों से काफ़ी प्यार करते हैं, तो उनके लिए अच्छी जॉब है। वो इस प्रोफेशन को ज़रूर ऑप्ट करें और ये एक अच्छे लेवल की जॉब है। कुछ लोग कहते हैं ना जी ये टेंथ ट्वेल्थ लेवल की जॉब है, हमने नहीं करनी। तो गाइज़ मैं आपको बता दूँ ये एक टेक्निकल जॉब है, इसके लिए साइंस तभी मांगी है क्योंकि Veterinary Pharmascist लगाना और ये लेवल फोर की जॉब है। और ये किसके लेवल की जॉब है ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये जूनियर असिस्टेंट जूनियर असिस्टेंट जो अभी पंद्रह सौ लगे हैं टाइपिंग वाले, और उसके साथ साथ ये जो फाइनेंस के सब इंस्पेक्टर होते हैं उस लेवल की जॉब है। तो मैं आपको बता दूं Veterinary Pharmascist का अगर आपने फॉर्म लगाया है तो आप तैयारी करें, बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है। और अगर आप एनिमल्स लवर हैं तो फिर तो आपके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त जॉब रहने वाली है। तो मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आप Veterinary Pharmascist जो है वो ज्वाइन करते हो तो आपकी सैलरी जो है एस ओ वन नाइन्टी जो है उसके तहत जो है पहले दो साल सिर्फ बेसिक सैलरी मिलती है। तो पहले दो साल आपको सिर्फ पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपया सैलरी मिलेगी। लेकिन जैसे ही दो साल बाद आप दो साल हो जाएंगे तो आपकी सैलरी जो है वो अराउंड जो है थर्टी एट के के अराउंड जो है वो आपकी सैलरी जो है देखने को मिलेगी। तो एक Pharmascist अगर Veterinary Pharmascist आप ज्वाइन करते हो तो दो साल के बाद आप पैंतीस थर्टी फाइव के जो है वो सैलरी प्लस ही ले रहे होंगे, मतलब थर्टी एट के के अराउंड आपकी सैलरी जो है वो देखने को मिलेगी। तो ये कम सैलरी नहीं होती है गाइज एक टेंथ ट्वेल्थ पढ़े हुए आदमी के लिए, ये एक बहुत बड़ी सैलरी है। और पाँच साल बाद, आफ्टर फाइव ईयर्स की अगर मैं बात करूँ, पाँच साल बाद आपकी सैलरी जो है इसी जॉब के अंदर गाइस सेवेंटी के के अराउंड पहुँच जाएगी। मतलब पाँच साल, अगर आज आप Veterinary Pharmascist ज्वाइन करते हो तो पाँच साल के बाद आप जो है इस जॉब पे सेवेंटी के के अराउंड सैलरी ले रहे होंगे गाइस। और ये कोई छोटा अमाउंट नहीं होता है। अपने आसपास बाकियों को पूछना कि सेवेंटी के अमाउंट जो है उसको कमाना कितना मुश्किल है। तो I hope आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी कि एक Veterinary Pharmascist जो है वो किस तरह की जॉब है। तो आपको एनिमल्स को ट्रीट करना पड़ेगा, वहाँ पर आपको जो वेटरनरी सर्जन्स होंगे उनकी सर्विलियंस में काम करना पड़ेगा उनको। वो अगर आपको कहेंगे कि इसको मेडिसिन दो, इसको इंजेक्शन लगाओ, तो वो काम आपको यहाँ पे करने पड़ेंगे। आपकी ट्रेनिंग होगी, ऐसा नहीं है कि आपको पहले लगा देंगे, आपको सिखाया जाएगा कि वो काम आपने किस तरह से करना है। तो I hope आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी। तो इसके बाद आप बात करेंगे प्रमोशन की तरफ कि इसकी प्रमोशन का कोई क्राइटेरिया है गाइस। तो मैं आपको बता दूं कि जो Veterinary Pharmascist होते हैं गाइस, इनकी प्रमोशन का क्राइटेरिया थोड़ा कम होता है, इतनी ज़्यादा प्रमोशन इसमें नहीं मिलती है, आपको एक दो प्रमोशन मिलेगी। तो प्रमोशन में सिर्फ आप जो है अगर आप Veterinary Pharmascist लगते हो तो उसके बाद आप सीनियर Veterinary Pharmascist बन जाओगे, सीनियर Veterinary Pharmascist, और उसके बाद एक ग्रेड और आपको ऊपर मिल जाएगा। लेकिन इसमें ज़्यादा प्रमोशन आपको देखने को नहीं मिलेगी जॉब में, क्योंकि इसकी पहले ही टेंथ ट्वेल्थ बेस पर आपको लेवल फोर डायरेक्ट ही मिल रहा है। तो इसके बाद जो है प्रमोशन खास नहीं होगी, लेकिन आपके लेवल बढ़ते रहेंगे। जैसे ही आप सीनियर वेटरनरी सपोज़ आप अभी जो लगोगे, आप लगोगे Veterinary Pharmascist, वो आप जूनियर होगे, लेकिन जैसे ही आपको एक प्रमोशन मिलेगी आप सुनी सीनियर Veterinary Pharmascist बनोगे और उसका लेवल जो है वो लेवल सिक्स हो जाएगा और फिर धीरे धीरे आपका जो है लेवल बढ़ता जाएगा, रिटायरमेंट तक आप लेवल एट जो है आपका पहुंच सकता है। लेकिन प्रमोशन क्राइटेरिया यहाँ पे इतना ज़्यादा नहीं है, तो बाकी आपका जो है लेवल बढ़ेगा, लेकिन शायद प्रमोशन आपकी जो है यहाँ पे कम थोड़ी देखने को मिलेगी। तो ग्रोथ थोड़ी कम है, लेकिन एक टेंथ ट्वेल्थ में अगर आप हैं और आप अगर जॉब के लिए देख रहे हैं तो इससे बेटर जॉब आपको नहीं मिल सकती है Veterinary Pharmascist. तो नेक्स्ट वीडियो में मैंने सोचा है कि एक और जॉब इसी के साथ आई है और उसका नाम है स्टॉक असिस्टेंट। तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि स्टॉक असिस्टेंट की जॉब जो है वो किस तरह की। और इसके साथ साथ गाइज मैंने बता दूं कि मैंने लगभग ग्यारह वीडियोज़ जो हैं अलग अलग जॉब्स के ऊपर चढ़ा दी हैं। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट में जाएं, वहां पे आपको गवर्नमेंट जॉब्स Career Growth करके एक प्लेलिस्ट दिख जाएगी, वहां पे हर जॉब्स के बारे में आप जो है जान सकते हैं कि कौन सी जॉब कैसी है। तो I hope आपको चीज़ें समझ आई होंगी। तो आने वाले टाइम पे अगर और वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.